देखिए, पहली चीज तो ये है कि कि मैं एक पहले करेक्शन कर दूंगा सुधांशु त्रिवेदी जी का इकोनॉमिक्स के फिगर के ऊपर। बयासी परसेंट हमारा जो रेशियो है डेट टू जीपी जीडीपी का, आपने जरूर कहा, सही कहा आपने कि चाइना और जापान का अगर स्टडी किया जाए तो वो हमसे कहीं ज्यादा है, मेरे ख्याल से शायद ढाई सौ के करीब है उनका। लेकिन श्रीलंका जब बैंकरप्ट हुआ था और उसमें एक बुरी स्थिति आई थी तो वो भी एटीज़ में ही था, और अभी श्रीलंका का डेप्ट टू जीडीपी रेशियो एक सौ सोलह के करीब होगा। तो इसलिए ये मात्र क्राइटेरिया नहीं होता है, लेकिन वर्ल्ड के इकोनॉमिस्ट ये जरूर कह रहे हैं कि हमारे हालात और हमारी कंडीशंस के हिसाब से हम एक डेप्ट ट्रैप में फट, में फंसे हुए हैं। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान बहुत ही बुरी स्थिति में है, हो सकता है उनका कंट्री टूट जाए, we need to be careful. तो ऑपोजिशन के हिसाब से भी ये मेरा फर्ज है, आप रूलिंग पार्टी के प्रवक्ता हैं, ये बताना कि स्थिति अच्छी नहीं है।
नहीं, that is, that is fair, that is fair, that is fair.
दूसरी बात जी, दूसरी बात, अब आपने सवाल, सवाल किया, अब देखिए पहली चीज है जी,
अब मैंने जो सवाल पूछा, अब मैं कांग्रेस के एक नेता को सुन रहा था, उसने बोला देखिए बीजेपी 370 खुद पे नहीं लेके आ पा रही, NDA लेके आ पा रहा है।
जी बिल्कुल।
जब विपक्ष की रणनीति यही है कि बीजेपी अपने हिसाब से 370 नहीं लेके आ पा रही, 330 लेके आ पा रही है ओपिनियन पोल के मुताबिक, तो how they will fight?
देखिए पहली चीज है, ये बहुत पहले ही वाजपेयी जी के टाइम से और बल्कि उसके पहले तीसरे मोर्चे के समय से ये एक एनालिसिस शुरू कर दिया था सभी पत्रकारों ने कि अब भारत के अंदर कोalition पॉलिटिक्स का एरा शुरू हो चुका है। narendra modi जी आए तो बीजेपी पूर्ण बहुमत में आई, लेकिन उसके बाद भी जी कोalition तब भी था।
पर कोalition तो तब भी थे,
तो दोनों घटक दल हमारे, चाहे NDA हो या आईएनडीआई हो, दोनों अपना अपना खेमा सुरक्षित और स्ट्रांग करने की कोशिश कर रहे हैं।
लेकिन इंडिया से तो जा ही रहे हैं लोग।
नहीं, वो कहने की बात है, देखिए अब किसी के जाने से कुछ, लेकिन अगर आप देखेंगे तो नीतीश के जाने से, देखिए नीतीश के जाने से फर्क नहीं पड़ेगा और आईएनडीआई नहीं पड़ेगा।
क्यों नीतीश गए, जयंत चौधरी का एंट्री किसकी हुई है? जयंत चौधरी के जाने से भी फर्क नहीं पड़ेगा,
ये दो सीटें, एक सीटों का अगर आप ओवरऑल पिक्चर में देखेंगे तो इतना फर्क नहीं पड़ेगा।
नीतीश के जाने से भी फर्क नहीं पड़ेगा जो कन्वीनर बनना चाह रहे थे।
नहीं, वो कन्वीनर बनना जरूर चाह रहे थे, वो होते, अगर वो आईएनडीआईए में होते तो ये जेडीयू के लिए भी बेहतर होता।
ठीक है, जेडीयू के जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता, ओके, लेकिन जेडीयू जब थी तो बहुत अच्छा था।
हाँ
सुधांशु त्रिवेदी, नीतीश के जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता।
नहीं, मैं, मैं, मैं दस सेकंड और चाहूंगा। सुधांशु, Sudhanshu, Sudhanshu दस सेकंड, सुधांशु दस सेकंड, सुधांशु जी सिर्फ दस सेकंड।
ठीक है, 10 सेकंड ले लीजिए, एक second Sudhanshu, 1 second, 10 second जी जी जी,
मेरा सिर्फ ये सवाल है सुधांशु जी, अभी आपने एक लंबी फेहरिस्त, आपने बोला साहब कि अखिलेश अखिलेश बोला गया, अखिलेश जी की, की बेइज्जती की गई, फिर आपने कहा साहब कि समाजवादी पार्टी ने कांग्रेस की दुर्गति करी, ये सब चीजें आपने गिनाई। आप मुझे ये बात बताइए, अजीत पवार मोदी साहब के बारे में क्या बोलते थे, हेमंत बिस्वा शर्मा एक समय में बीजेपी के बारे में क्या बोलते थे, सुबह, सु, सु, जो आपके शुभेंदु अधिकारी हैं बंगाल में, जो आज बहुत संदेश खाली, तो ये एक लंबी लिस्ट है सुधांशु।
ठीक है, ठीक है, अब जवाब, जवाब, जवाब लेना जरूरी हो जाता है। लंबी, ओके ओके, सुधांशु, सुधांशु,
देखिए, पहले मैं विवेक श्रीवास्तव जी का एक बात के लिए धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने सही बात बोली। भारत का डेट टू जीडीपी रेशियो 81% है, जो चाइना, ब्रिटेन, अमेरिका और सारी बड़ी इकोनॉमीज में सबसे बेहतर स्थिति में है। तो मुझे भी लगता है कि मनोज काका जी को विवेक श्रीवास्तव जी की प्रबुद्धता से इस बात में शिक्षा लेनी चाहिए। इसमें कोई आवेश में आक्रोशित होने की जरूरत नहीं है।
अब दूसरा जो आपने बात कही, जो आपने कहा कि भारत की अर्थव्यवस्था इस कारण से समस्या में है, मान्यवर, जब आप श्रीलंका और पाकिस्तान की बात कर रहे थे तो हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व 620 बिलियन डॉलर है और एफडीआई भारत में मैक्सिमम है, इसीलिए हम हांगकांग को पीछे छोड़कर फोर्थ बिगेस्ट स्टॉक एक्सचेंज बने, जो कि इन्वेस्टमेंट का, इन्वेस्टर का जो कॉन्फिडेंस है भारत में वो दर्शाता है।
आप लीजिए, आप लीजिए, मुझे मुझे मेरा ज्ञानवर्धन न करिए, आप अपना ज्ञानवर्धन करिए।
अब आता हूं आपके इस गठबंधन वाले विषय के ऊपर, जो आपने ये कहने का प्रयास किया, मान्यवर, जब गठबंधन की स्थितियां आती हैं, हमने शुरू से सदैव से गठबंधन के साथ रहा। हमारी स्पष्ट बहुमत की सरकार बनी 14 में, मोदी जी ने उसके बावजूद सब सहयोगियों को स्थान दिया। 2019 में तो हम अपने दम पे 300 पार किए, उसके बावजूद हमने सारे गठबंधन सहयोगियों को स्थान दिया, क्योंकि हम सिर्फ सत्ता के लिए सरकार नहीं बना रहे हैं, हमने सबको साथ में लेकर चलने का प्रयास किया है। हां, परंतु एक समस्या, एक चुनौती आप लोगों के लिए आई है, जो आपने कहा कि जिन राज्यों में आप मजबूत थे, अब देखिए कितना विचित्र बात है, आपने कहा अजीत पवार जी ने कहा था, शुभेंदु अधिकारी ने कहा था, मैंने जो बोला अखिलेश जी के लिए कहा गया है, अभी का है, और अभी आप कम्युनिस्ट पार्टी के प्रतिनिधि हैं। वायनाड में राहुल गांधी जी के खिलाफ कम्युनिस्ट पार्टी ने कैंडिडेट खड़ा कर दिया है।
तो क्यों खड़ा कर दिया? अगर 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 अलायंस था तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
मैं था, मैं पास्ट टेंस से बात नहीं कर रहा हूं, मैं प्रेजेंट टेंस में बात कर रहा हूं।
आप राहुल गांधी को जिताना चाहते हैं, हराना चाहते हैं? मुझे तो कादर खान की वो एक फिल्म और गोविंदा और कादर खान की याद आती है जिसमें जॉनी लीवर हमेशा कहता है मैं कादर खान के साथ हूं, लेकिन लेकिन वो देखता दूसरी तरफ है।
नहीं, हमारे हाँ, नहीं, ये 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 चीज हम नहीं, ये ये चीज हम पहले भी इसको डिस्कस कर चुके हैं कि केरल और बंगाल और एक आध राज्यों में हम आपस में जरूर लड़ते रहे हैं।
कमाल है, फ्रेंडली फाइट है क्या मतलब आप लोग हारने के लिए लड़ रहे हैं वहां पर?
हाँ, लेकिन लेकिन नहीं, ऐसा नहीं, हम लड़ेंगे जरूर, नहीं ऐसा नहीं है, हम अपने अपने स्टेट में जरूर लड़ रहे हैं, लेकिन केंद्र के अंदर हमारा मानना है कि कांग्रेस का कांग्रेस का एक बड़ा, जी।
नहीं तो ये हो नहीं सकता ना। सलमान निजामी, सलमान निजामी, सलमान निजामी, क्या पॉलिटिक्स में फ्रेंडली फाइट होती है? Salman Nizami, straight question, Salman Nizami, politics में फ्रेंडली फाइट होती है कोई?
देखिए, अगर राहुल गांधी, अगर मैं, मैं कांग्रेस में रहा हूं, बहुत करीब हमने काम किया राहुल गांधी के साथ। अगर राहुल गांधी को इस टाइम पे किसी ने बर्बाद किया है तो वो यही लेफ्टिस्ट और कम्युनिस्ट हैं, कन्हैया कुमार जैसे लोग जिन्होंने उनको मिसलीड किया और जो संघर्ष करते थे कांग्रेस के नेता हम जैसे, उनको साइडलाइन कर दिया। गुलाम नबी आजाद साहब जिसने कांग्रेस बनाई, उन लोगों को साइडलाइन कर दिया। कपिल सिब्बल जिन्होंने कांग्रेस को बनाया, उनको साइडलाइन कर दिया। कन्हैया कुमार क्या कांग्रेस चलाएंगे आज, वो ही आगे पीछे होते हैं उनको, जिनको एबीसी पॉलिटिक्स का मालूम नहीं है। तो इन कांग्रेस को बर्बाद करने वाले यही लेफ्टिस्ट हैं जो राहुल
नहीं, आप।
यही लेफ्टिस्ट है, मैं ब्रेक के बाद लूंगा।
गांधी के इर्द गिर्द है। मुझे बताइए।
लेफ्ट तो खुद भी बर्बाद हुआ है, अब कांग्रेस वाले कह रहे हैं कि उनको भी बर्बाद कर दिया। आचार्य प्रमोद कृष्णम ने भी मेरे कार्यक्रम में यह बात बोली थी, आपको ध्यान होगा। लेकिन मैं ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, लेकिन बहुत बड़ी खबर आ रही है, राहुल गांधी किस सीट पर चुनाव लड़ेंगे, ब्रेक के बाद मैं खुलासा कर रहा हूं। वो वायनाड शायद नहीं हो सकती, शायद नहीं हो सकती। ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूं।